अभिनेतर रितिक रोशन और अमीशा पटे ने 18 साल पहले सुपर हिट फिल्म कहोना प्यार है से एक साथ बॉलिवुड में डेब्यू किया था इस फिल्म में दोनों की जोड़ी सुपर हिट रही और हाली में दोनों विक्रम फडनीस की मराठी फिल्म स्माइल प्लीस के लॉंच के दौरान एक साथ दिखें निशित रूप से दोनों का इस इवेंट पे मिलना एक शांदार पुनर मिलन था क्योंकि ऐसा लगता है कि दोनों लंबी समय बाद एक दूज़े से मिल रहे थे इवेंट में मनीश पॉल, कियारा आडवानी, पत्नी देभीना के साथ गुर्मी चौदरी, अरजुन रामपाल की पूरू पत्नी मेहर, श्वेता बच्चननन्दा, करन टैकर, सहित कई अन्य सेलिब्रिटीज मौजूद थे काम की बात करें तो रितिक इन दिनों अपनी आगामे फिल्म सूपर थर्टी की तैयारियों में व्यस्त हैं, जिसमें वहाग अनित्यागे आनित कुमार की भूमी का में नज़र आएंगे आइनस रिपोर्ट